नंबर सिस्टम, concept of radix, radix यानी base, जैसे binary में सिर्फ दो नंबर होते हैं, 0 और 1, तो उसका base हो गया 2, octal में 0 से लेकर 7 तक होते हैं, यानी 8 numbers हो गया, तो उसका base हो गया 10, तो उसका गलता है octal, decimal में 0 से लेकर 9, यानी total number हो गया 10, तो उसका base हो गया 10, और hexadecimal जो होता है, जिसके अंदर 0 से लेकर 9 numbers होते हैं, तो यह होगा 10, और A से लेकर F, जो होता है 6, तो इसलिए उसका base होगा 16, तो उससे कहता है hexadecimal, तो concept of radix mainly consists, यही करता है कि number system, जिनके different different numbers है, और उनके अलगए-अलग base है, जैसे binary का base 2, octal का base 8, decimal का base 10, और hexadecimal का base 16, हम सबसे important topic पर आते हैं जो है इसका conversions, जो mainly exams में आते हैं कि binary से octal में करना है, octal से decimal, decimal से binary, hexadecimal से कुछ भी आना है, तो उन सब को सीखने के लिए बहुत easy method है, जो सबसे पहले decimal to binary conversion सीखने, decimal to binary conversion simply है divide by 2, जिसके अंदर क्या होता है, number को अपनको convert करना है binary, उसको यहां लिखते हैं, 2 से उसको divide करेंगे, और यह जो 0 है, वो divide करने हैं, reminder लिखते हैं, और यहां पर आएगा quotient, जैसे 28 divided by 2, gives 14 as quotient, और 0 हो जाएगा reminder, फिर 14 divided by 2, 7 हो गया quotient, और 0 हो गया reminder, अब 2, जब 7 को 2 से divide करेंगे, तो 1 remainder बचेगा और 3 उसका quotient है, क्योंकि 3 टूजा 6 होता है, तो 1 बचा reminder, वो यहां पर शोक करा, और फिर last मैं atlas ऐसे पूरा लिख दिया, और इसमें हमेशा याद रखना है, कि जब इसको करने के बाद में, नीचे से लेगा उपर तक जाएंगे, तो यह binary number बनेगा, कभी उपर से शुरू नहीं कर सकते कि 00111, क्योंकि starting में 00 कोई value शो नहीं करेगा, इसलिए 11100, यह है answer, अब next point पाते हैं, जो है binary to decimal, binary को करना है number को decimal convert, इसका simple है multiply by 2, और अपने अब bracket में लेखा है base, क्यों करकि वो आगे दूसरे conversions में काम आएगा, तो जैसे यहाँ पर अपने इसी number को नीचे करनाट करेंगे check कर रहे हैं, तो सबसे पहले हर के आगे 11100, यह हमने थोड़ा-थोड़ा space देखे पहले लिख देंगे, जो उपर number लेख रहे हैं, उसी को यह लिखा है, सारो को multiply by 2 करा, और फिर हर के बीच में plus लगा दिया, अब 2 क फिर 3 और फिर 4, इस तरह से power add करा, और जब solve करा, तो आया 16, 8, 4 और इन जब को जब add करा है, तो answer आगे 28 जो है decimal में 28, तो इसका मतलब यह दौनों बराबर check हो गए है, इसका मतलब हमने conversion एकदम सही करा है, पर conversion अब simple इतने simple तो आएंगे नहीं, बट कभी कबाल, decimal वाले conversions जैसे 2.25 को अगर binary में convert करना है, तो अपने को 2 को तो convert करना easily आता है, but what about the 25, इसको convert करना सीखना है, तो 0.25 को convert कैसे करना है, आगे वाले 2 को तो हमने convert करी दिया, उधर LCM और वाला फंडा लगा के, पर यहां पर जबाएंगे पर, 0.25 को multiply करना है 2 से, अगर 0.25 को 2 से multiply करना तो क्या है, 0.50, यह आगे जब तक 0 चल रहा है, जैसे यहां पर 0.50 है, तो point क्या आगे 0 है, तो यहां पर 0 लिख दिया, अब multiply पर वापस 2 करा, तो 1 बन गया, point क्या अपने, मतलब 1 आगया, 1.00 बन गया एक तरह से, 1.00, तो यह वन यहां पर हमने लिख दिया, तो इसका मत 0.01, अब अगर इसी को अपन वापस चेक करते हैं कि decimal में कैसा करनोट करेंगे, अगर point में दे रखा है, तो simple है, decimal जो point बीच का point हो, तो वहां का महीं रखा, आगे जो value है, 1 और 0, यह 1 और 0 जो है, हमने यहां लिख दी, और इधर पीछे वाली 0 और 1, यह 0 और 1 यहां पर हम में minus में पाउर से जाएगी, minus 1, minus 2, तो 0 multiplied by 2 की पाउर minus 1, यह तो 0 हो गया, और यहां पर 1 multiplied by 2 की पाउर minus 2, gives 1 upon 4, 1 upon 4 यानि 0.25, तो जब 0.25, 2 में add करेंगे, तो 2.25, यानि दोना answer match हो गया, इसका मतलब हमने perfectly conversion कर लिया, अब last में यह दे रखा है, decimal to octal, decimal to hexadecimal, अगर में करना है, decimal का किसी भी base में करने के लिए, डिर्क्ट डिवाइड करेंगे, तो यहां पर divide by 8 कर देंगे, अगर hexadecimal करना है, तो hexadecimal का जो base है, उससे divide कर देंगे, तो 16 है, और अगर octal to decimal करना हुआ, उल्टा आना है, तो multiply करना है, जगर 10 के base में लाना होता है, जब भी, किसी भी number को, तो multiply करना होता है, उसी के base से, यानी octal के base से, multiply by 8, hexadecimal में multiply by 16, now let's take some example, जैसा first example जो है, convert 81, जिसकी base है 10, उसको करना है hexadecimal मे, hexadecimal का जानी base क्या होता है, 16, yes, तो 81 दे रखा है, उसको करना है 16 के base में, तो simple हमने सीखा है, इसको divide कर देंगे 16 से, तो हमने प question हो जाएगा, अगर 5 तामस जाता है, तो 80 होता है, तो बस 5 तामस यहां पर कर रहा है, और reminder बचा 1, क्योंकि 16 फाइटी होता है, तो 1 reminder बचा तो यह, और यहां से उल्टा गिन लेंगे अपन, तो इसका बन जाएगा 51, in hexadecimal, यानी hexadecimal में 51 answer हो गया, आप चाहो तो इसको आप चेक भी कर सकते हो, सिंपल है, चेक करने का क्या तरीका है, 51 को कैसे करता है, अलग अलग देंगे, यहां देंगे 5 और यहां देंगे 1, multiply by 16, multiply by 16, power रखा 0 और 1, और बीच में डाला addition का sign, तो क्या हो जाएगा यह, 16 की power 0 यानी 1, 1 multiply by 1 gives 1, plus 16 into 5 gives 80, answer is 81, that is in decimal, so, यह हो गया, simple सा तरीका, अब अगला question, जो है, convert 21, जो है, octal में, उसको करना है, binary में, तो यह देखा है, जो हमने concept पड़ा नहीं है, but, हम इसको एक अलग तरह से जा सकते हैं, हम इसको इस तरह से कर सकते हैं, पहले करेंगे, octal to decimal, फिर decimal to binary, it's as simple as that, octal को decimal को करेंगे, decimal को binary, क्योंकि जो देखा जाए, तो आपको answer भी बहुत लंबे-लंबे लिखने है, ताकि marks मिले, तो इसलिए यह बहुत अच्छा तरीका है, solve करने का, और it is the most easiest method, और इसमें कभी गलती होने की chances, बहुत ही बहुत कम होती है, तो simply हम 21 को, पहले decimal में कर देंगे, 21 को decimal को करने के क करते हैं, divide करेंगे, 8 से, क्या सही कर रहा है हाँ, नहीं, क्योंकि decimal को, अगर convert करना होता है, hexadecimal में, octal में, तो divide करते हैं, यहाँ पर करना है, octal को decimal में, तो करेंगे multiply, तो हम simply multiply करने के क्या करेंगे, 21 दे रखा है, तो 2 और 1, multiply by 8, multiply by 8, which means addition sign, 0 and 1, तो 0 times अगर होएगा, त plus 8 on the 8, and 8 to the 16, 16 gives 17 in decimal, जो नीचे base 10 है, वो show करता है कि decimal में है, अब इस 17 को convert करेंगे, बाइनेरी में, simple 17 divided by 2, so 2, 8 times 16 gives 1 remainder, 2, 4 times 8 gives 0 remainder, 2, 2 times 4 gives 0 remainder, 2, 1 and 0, so answer is, in this way, 1, 0, 0, 0, 0 and 1, it is in the binary form, so it's the simplest way to solve and convert anyth number. Some extra questions are given in the description below, you can solve them and answers are also provided there only for your practice, thank you for watching.